ग्यारहवीं वाले पीर की दरगाह के गद्दी नशीन खान बाबा गुलाम ने दवाइयों के लंगर पहुंच हाजिर कुछ महिला मरीजों तथा सिलाई सेंटर की लड़कियों को सूटों का कपड़ा भेंट कर अपनी खुशी का प्रगटावा किया। उन्होंने कहा, मैं अपने नियमानुसार प्रति माह कुछ महिलाओं का वस्त्र दान करता हूँ, सो आज इच्छा हुई कि यह नेक कार्य इस नेक स्थान पे ही किया जाए। चूँकि चंद प्रदेशी ट्रस्ट दवाइयों के लंगर में सभी धर्म व वर्ग के लोगों की सेवा निस्वार्थ भाव से की जाती है, इसलिए इस जगह का बहुत बड़ा महत्व है। खान बाबा ने इस मौके News India Time के पत्रकारों से बात करते कहा, बेशक सभी को अपने धर्म का पालन करना चाहिए, मगर जो काम ये ट्रस्ट कर रही है ये धर्म से भी पहले हमारा नैतिक फर्ज है। संस्थापक नागपाल ने कहा, मैं निजी तौर से खान बाबा को कई साल से जानता हूं और देख रहा हूं कि ये निरंतर मानवता सेवा के कार्य में लगे रहते हैं तथा समय-समय हमें दवाइयां भी भेंट करते रहते हैं। कभी महिलाओं को कपड़े इत्यादि जरूरतमंदों को बांटते हैं। इस मौके ट्रस्ट के संस्थापक चंदर नागपाल, आज ओपीडी की सेवा करने आए डॉक्टर दिनेश ओबराय, ट्रस्टी पूनम नागपाल, सिलाई trainer Saroj Bala, core committee member Jai Pal Singh, lab technician Rajwinder Kaur, Rakesh Sood के अलावा बहुत सारे मरीज भी हाजिर थे।
ਸੇਵਾ ਅੱਜ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡੇ ਖਾਨ ਗੁਲਾਮ ਨਬੀ ਜੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਏ। ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਸਿਲਾਈ ਸੈਂਟਰ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤੌਰ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰੀਜ਼ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਸਟਾਫ ਦੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੂਟ ਦੇ ਕੇ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਗਿਆਰ੍ਹਵੀਂ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੀ ਗੱਦੀ ਨਸ਼ੀਨ ਸਾਈਂ ਗੁਲਾਮ ਨਬੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਆਕਾਸ਼ ਭਾਈ और आकाश के डैडी परिवार ਦੇ ਵਿੱਚ आके, क्योंकि ये कैंप लगा हमेशा लगा रहता है, यहाँ मैं आके सिलाई सेंटर भी था, तो ग्यारहवीं वाली सरकार गौस पाक के दरबार ਵਿੱਚ आके मैंने सोचा कि एक दिन सर्दी का मौसम है, क्योंकि हर इज्जत लेडीज़ से कोई गुरु पीर अल्लाह दा वली हमेशा माँ के पेट विचों जन्म लिया, इसलिए औरतों का एहतराम करना हमारा फ़र्ज़ है। इसलिए मैंने सोचा कि आके दरबार विचों आके कैंप में लेडीज़ को सूट दिया और स्टाफ को और जो भी मेरे सेवा थी और मैंने सेवा अपने फ़र्ज़ निभाई है, तो मैं आगे से भी फ़र्ज़ निभाता रहूँगा। और भी जो दवाइयों में कैंप में जो भी होगा मैं यहाँ भी दान जो है ज़रूर अपनी सेवा जो है अपने दूंगा। वाहिगुरू दा खालसा, वाहिगुरू दी फतेह।